नमस्कार साथियों मित्रों एक मारमाडी सेठ बरसाने में गया उसको कुछ दिन बरसाने में रुकना भी था उसका एक नियम था कि भोजन करने से पहले किसी संत को भोजन कराता था फिर खुद करता था एक दिन भोजन का समय था सेठ ने नौकर भेजे और कहा जाओ संत को बुला कर लाओ उस दिन कहीं बहुत बड़ा भंडारा था सारे संत भंडारी में चले गए बरसाने में कोई संत नहीं मिला अब श्री जी मंदिर की सीड़ी पर एक पागल सव्यक्ति बीड़ी फूग रहा था नौकरों ने सोचा ना संत मिलेगा ना सेठ भोजन करेगा और ना हम को करने देगा एक दो लाल पीले कपड़े बाजार से लिए और एक उस पागल के गले में उड़ा दिया और एक उसके सिर पे पहना दिया और उसका तिलक कर दिया और उसको कहा तू संत है हमारे सेठ जी अच्छी दक्षिना देते हैं सेठ जी के सामने कुछ मत बोलना हम कहे देंगे कि मौनी बाबा है उसको सेठ के पास ले गए सेट जी ने उसको बैठाया चरण धोए थाल सजाया और गरम हलुआ परोसा गया वो बेचारा मांगने वाला भिखारी था जैसे ही हलुआ देखा उठा के खाने लगा सेट ने कहा तू खड़ा हो जा तू नकली है तू सेट नहीं है संत जब भोजन करते हैं पहले प्रार्थना करते हैं उसके बाद भोजन पाते हैं सेट ने उसको भगा दिया वो भूखा रोता रहा सेट जी ने स्री जी से प्रार्थना की हे स्री जी मैंने अपनी पूरी कोशिस कर ली मुझे संत नहीं मिले जिने मैं भोजन कराता उसके बाद सेठ ने भोजन कर लिया भिखारी भूखा रोता रहा रात को सेठ जी के सपने में किशोरी जी आई किशोरी जी ने कहा उसको भूखा उठा दिया बहुत बड़ा दानवीर बनता है सेठ ने कहा महारानी वो संत नहीं था वो पाखंडी था किशोरी जी ने कहा सेठ एक दिन खिलाना पड़ गया तो संत का संतत्व देख रहा है मैं उस पाखंडी को 40 साल से खिला रही हूँ वो आज तक भूखा नहीं सोया मैंने तो आज तक कभी नहीं पूछा कि वो संत है या पाखंडी है मित्रों इश्वर सब का पालनहार है जवकि भगवान को अपने भक्त बहुत प्यारे होते हैं फिर भी भगवान सब को पालता है सब को समान समझता है साथियों भगवान ने सब को समान बनाया है ये उच नीच छोटा वड़ा सब कुछ इनसान ने बनाया है मित्रों इस कहानी से आपको क्या सीख मिली ये मुझे कमेंट में जरूर बताईए यदि आप भी स्री जी पर विश्वास करते हैं और उनके भगते हैं तो कमेंट में जैसरी राधे जरूर लिखिए कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मित्रों मिलती हैं फिर एक और कहानी के साथ राधे अलवेली सरकार जै जैसरी राधे